जैसे कि अब Anupama शो के वनराज यानी कि Actor Sudhanshu Pandey ने Anupama शो को छोड़ दिया है और अब उनका शो को छोड़ने को लेकर बयान आया है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर उनका शो छोड़ने को लेकर क्या कहना है। Actor Sudhanshu Pandey अपनी एग्जिट को लेकर कहते हैं, मुझे लगा कि आगे बढ़ने का समय आ गया है। इसके कई कारण हो सकते हैं, लेकिन उन पर विचार करना एक कदम पीछे हटने जैसा लगता है। मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि Vanraj शाह के रूप में मेरा सफ़र अविश्वसनीय रूप से फ़ायदेमंद रहा है। मुझे दर्शकों से अपार प्यार और उतनी ही नफ़रत मिली है और बाद में मुझे विश्वास होता है कि मैंने किरदार के साथ न्याय किया है। Vanraj शाह एक ऐसा किरदार है जो इतना दमदार है कि उसे ख़त्म नहीं किया जा सकता, भले ही कुछ समय के लिए वह फुटेज ना मिले जिसके वह हकदार हैं। इसलिए मैंने अपने किरदार के आर्क या ग्राफ के बारे में कभी चिंता नहीं की। केवल एक चीज़ जो मुझे चिंतित कर सकती थी वह यह थी कि मैं कम दिनों के लिए शूटिंग कर रहा था। मैंने किरदार को अपना सब कुछ दिया है और इसे हमेशा दिलचस्प बनाने का प्रयास किया है। तो अब Sudhanshu Pandey तो शो को अलविदा कह चुके हैं, लेकिन मेकर्स तलाश में जुट गए हैं नए Vanraj शाह की और खबरें हैं कि अब इस किरदार के लिए Actor Pankit Thakkar को अप्रोच किया गया है। माना जा रहा है कि पंकित का लुक टेस्ट भी हो गया है। Actor Pankit Thakkar की बात करें तो इससे पहले बहू हमारी रजनीकांत, जन्म जन्म का साथ है और बरसाते मौसम प्यार का जैसे कई शोज़ में दिखाई दिए हैं। तो अब यह देखने वाली बात होगी कि आखिर क्या ये नए Vanraj शाह बन पाएंगे या फिर किसी और एक्टर को फाइनलाइज किया जाएगा। आप Anupama शो में अब नए Vanraj शाह के रूप में किस एक्टर को देखना चाहते हैं, अपनी ओपिनियन दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।